मैक्सिमम पेयर्स के ऊपर काम किया जा सके इंडियन मार्केट में। और काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो इंडियन मार्केट में काम तो करना चाहते हैं, बट उनका कहना यह है कि इस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट ऐड कर दिया जाता है यहाँ पर, जहाँ पे आपको ट्रेड लेवल शेयर किए जाते हैं। दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ, कल ही मेरे पास एक कॉल आया है जिसके अंदर अप्रॉक्स 40 लाख रुपीस का स्कैम हुआ है Forex मार्केट के अंदर एक क्लाइंट के साथ में, और बहुत ही बुरे तरीके से कह सकते हो क्लाइंट फ़ोन पे रोने के लिए तैयार थे। रीज़न है उसके पीछे मेहनत की कमाई होती है, देन डेफिनेटली जब वो जाती है वहाँ पे प्रॉब्लम होती होती है। आज मैं बात करूंगा कि किस तरीके से आप उन स्कैम से बच सकते हो, क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। प्लस बताना चाहूँगा कि आज की बात करें तो यूएसडी आईएनआर अक्टूबर मंथ का अगर हम बात करें तो आज मार्केट ओपन हुई यहाँ पर, एंड जैसा कि रेंज शेयर किए गए थे किस वजह से, एजुकेशनल पर्पज़ के लिए कि 83.20 एंड 83.53 हमारे टारगेट रेंज होंगे। अगर यहाँ पर लोअर रेंज को टच करता है देन हम क्या करेंगे, बाय ट्रेड एक्टिवेट करेंगे, और अगर अपर रेंज को टच करता है देन यहाँ पर काउंटर ट्रेड एक्टिवेट करेंगे, जैसा कि पहले से प्री प्लान्ड हुआ करता है। तो आज की बात करें तो आज नॉर्मली हो क्या सकता था, आज केवल ऑप्शन सेलिंग अगर किसी ने की होगी देन डेफिनेटली उसके लिए ईजी वे होगा मनी अर्न करने के लिए, बिकॉज काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट अभी कुछ दिनों के अंदर लाइक नीचे की तरफ मूवमेंट जरूर करे, काफ़ी ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी यहाँ पे काउंट हो रही है। सो इस वजह से लाइक कह सकते हो हमें वेट करना था, तो आज मैंने वही चीज़ की यहाँ पर। अभी बात करें तो क्या चीज़ हुई, क्या चीज़ें की गई, जैसे कि आपको पता है कि मैं यहाँ पर कुछ स्ट्रैटेजीज को इंप्लीमेंट कर रहा हूँ, किन चीज़ों के लिए, जीबीपी आईएनआर के लिए, यूरो आईएनआर के लिए और जेपीवाई आईएनआर के लिए। सो मैं यहाँ पे फोकस कर रहा हूँ कि मैक्सिमम जो पेयर्स हैं उनके अंदर काम करके ईजिली मनी अर्न की जा सके, और वो सारी चीज़ें बहुत ईजी होती हैं, कॉमन सी बात है। तो आज देखा जाए तो आज केवल और केवल लाइक कह सकते हो यूरो के अंदर और जेपीवाई के अंदर एक छोटा छोटा सा प्रॉफिट यहाँ पे निकल कर आया, नो प्रॉब्लम, बिकॉज कुछ ना कुछ आया, गांधी जी जाने नहीं चाहिए तो वो गए नहीं, सबसे अच्छी बात ये हो जाती है। तो यहाँ पे बात की जाए तो भाई अप्रॉक्स यूएसडी आईएनआर की बात करें तो मैंने यहाँ पे एंटर किया था, बट जब यहाँ पे फील हुआ कि भाई मार्केट वापस रिवर्सल कर सकती है डाउन साइड पर, देन मैं यहाँ से चुपचाप निकल गया। रीज़न बड़ा सिंपल सा था, मैंने यहाँ पे पहले भी शेयर किया था, मॉर्निंग में भी लेवल जो शेयर किए गए थे डिस्कॉर्ड सर्वर के ऊपर, वहाँ पे बता दिया गया था कि भाई क्या चीज़ हो सकती है। अभी बात करें तो 84 की कॉल यहाँ पे एक मैंने शॉर्ट की हुई है, एंड बात की जाए अगर जीबीपी आईएनआर की, देन यहाँ पर एक कह सकते हो एक काउंटर ट्रेड एक्टिवेट कर दी गई है ताकि हमारे जो लॉसेज हैं उनको रिकवर किया जा सके। अभी आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कल जीबीपी में क्या हो सकता है। नॉर्मली काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी थी कि जीबीपी के अंदर बेसिकली आप देखोगे तो ये जीबीपी का चार्ट है जीबीपी आईएनआर का, सो काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी है कि कल मार्केट में यहाँ पर थोड़ा सा गैप अप खुले। गैप अप खुलने के बाद में होने वाला क्या है, जो नीचे से ऊपर तक का प्रॉफिट होगा लाइक बाय साइड पर, मैं उसको कंटिन्यू करूंगा बुक यहाँ पर। और जैसे ही यहाँ पर कह सकते हो यहाँ तक के मार्केट मेरा टारगेट प्राइस तक आ जाती है, उस कंडीशन में वहाँ पर मैं सेल ट्रेड को खुला छोड़ सकता हूँ। रीज़न बड़ा सिंपल सा है, अभी की बात करें तो ट्रेंड जो है जीबीपी आईएनआर का वो डाउन ट्रेंड है, तो डाउन ट्रेंड है तो नो इशू, हम ये चीज़ कर सकते हैं अगर आप फंड मनी मनी मैनेजमेंट ढंग से कर सकते हो तो। ये बात ध्यान रखना, आप लोग प्लीज़ सेफ्टी के लिए केवल यूएसडी आईएनआर के अंदर ही काम करें। रीज़न बड़ा सिंपल सा है, ये काफ़ी ज़्यादा ईजी रहता है, ज़्यादा गंदी मूवमेंट नहीं आ पाती है। बट जीबीपी आईएनआर की बात करें तो इसमें थोड़ी बड़ी मूवमेंट आ जाती है। सो आप अपने फंड के अनुसार ही अपनी ट्रेड्स को कह सकते हो एग्जीक्यूट करें। अभी बात की जाए, यहाँ पे आप देख सकते हो तो मैंने क्या किया, सबसे पहली बात है मैंने यहाँ पे क्वांटिटीज ऐड करके जो अपना एवरेज बाय प्राइस था उसको काफ़ी ज़्यादा नीचे में ले आया यहाँ पे, ठीक है, 101.4442। तो कॉमन सी बात है, अगर यहाँ पर कल मार्केट गैप अप खुलती है और प्राइस मेरा one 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 zero one point like इस प्राइस से ऊपर जाता है, देन डेफिनेटली मैं अपना बाय साइड का जो नेगेटिव ट्रेड है उसको मैं एग्जिट करूंगा और वो प्रॉफिट बेसिकली जो कह सकते हो जो अभी यहाँ पर चला गया, देख रहे हो नेगेटिव है, वो ग्रीन हो जाएगा। तो कॉमन सी बात है वो लॉस यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ से मार्केट एक या दो दिन में वापस जब रिवर्सल डाउन ट्रेंड करेगी, बिकॉज ट्रेंड के साथ जाना ज़रूरी है, उस कंडीशन में मैं अपना प्रॉफिट यहाँ से गेन करने की कोशिश करूंगा। अब देखो ये चीज़ जो करना है ना, ये सारा का सारा गेम प्रैक्टिस का है। आज तक मैंने जो प्रैक्टिस की है वो यूएसडी आईएनआर के ऊपर की है, बट अभी क्या है मैं यहाँ पे फोकस कर रहा हूँ कि मैक्सिमम पेयर्स के ऊपर काम किया जा सके इंडियन मार्केट में। और काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो इंडियन मार्केट में काम तो करना चाहते हैं, बट उनका कहना यह है कि बहुत अब बड़ी मूवमेंट नहीं आती यूएसडी आईएनआर के अंदर वगैरह वगैरह, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर कोई इंसान काम करना चाहता है, जेन्युइन तरीके से प्रॉफिट गेन करना चाहता है, तो यूएसडी आईएनआर से अच्छी चीज़ कोई और हो ही नहीं सकती। बट फिर भी यहाँ पर स्ट्रैटेजीज की बात करें तो स्ट्रैटेजीज वही कॉमन स्ट्रैटेजीज में यहाँ पे इंप्लीमेंट करने की कोशिश करूंगा, जो कि मैं हमेशा आपको बताता भी रहता हूँ। नॉर्मली हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, अगर हम बात करें तो जीबीपी आईएनआर, ठीक, ट्रेंड है, इसका जो ट्रेंड है, wait a minute, GBP INR, इसका जो ट्रेंड है बेसिकली वो है डाउन साइड। सो कॉमन सी बात है, डाउन साइड है तो हम कोशिश करेंगे अगर हमारी कोई ट्रेड बनती भी है और अगर वो फंस जाती है तो वो ट्रेंड के साथ हो, मींस ट्रेंड जो है डाउन है तो डाउन साइड पर हम सेलिंग साइड पे प्रॉफिट गेन करने की कोशिश करेंगे। दिक्कत देखो यहाँ पे ये आती है कि अगर ये बहुत गंदी वाली मूवमेंट ऊपर की तरफ कर जाता है तो उस कंडीशन में आप उसको मैनेज करने के लिए कैपेबल होने चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं मेरे भाई, जब ट्रेड नेगेटिव जाने लग जाती है ना तो हमारे माइंड के अंदर जो होता है पैनिक कंडीशन बन जाता है, और पैनिक कंडीशन में हम लोग ढंग से प्रॉफिट गेन करने की कंडीशन में होते ही नहीं है। वहाँ पर डर के मारे हम ट्रेड करते हैं और डर के मारे तो देखो कुछ भी आप करोगे तो नुकसान ही खाते हो। इसी तरीके से सेकंड पेयर की बात करूँ, जैसे यूरो आईएनआर, यूरो की बात करें तो इसकी कंडीशन भी, ट्रेंड की बात करें तो ट्रेंड इसका भी काफ़ी टाइम से अभी डाउन ही चल रहा है। सो डाउन ट्रेंड है तो कॉमन सी बात है यहाँ पर भी अगर हम ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे देन हम यहाँ पे सेल साइड पर ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे। मैं फिर बोलूँगा मनी मैनेजमेंट सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ हो जाती है। आपको ये बात ध्यान रखना है कि आपको उतने ही नंबर ऑफ लॉट्स के अंदर ट्रेड करना चाहिए जिसको आप मैनेज कर सकते हो। देखो मैं आपको बोलना चाहूँगा, अगर आपको लगता है ना कि भाई मैं कितने ट्रेड मैनेज कर सकता हूँ, I don't know, then definitely ये चीज़ महसूस करना कि जब आप ट्रेड लेते हो तो आपकी हार्ट बीट्स बढ़ती तो नहीं है। आप इस चीज़ को महसूस करना कि जब आप ट्रेड लेते हो तो आपको टेंशन तो नहीं होती, हाँ मैंने तो ट्रेड ले रखी है भाई, बार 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 ट्रेड पर नज़र तो नहीं जाती है। अगर ऐसा नहीं है देन डेफिनेटली आपके लिए वो क्वांटिटी बिल्कुल सही है। बट अगर आप बार बार ट्रेड लेकर लेने के बाद में बार बार अपने फ़ोन को देख रहे हो, बार बार अपने प्राइस को देख रहे हो, देन डेफिनेटली वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, जिन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो अपनी क्वांटिटी को ऐसे मैनेज करें। इसी तरीके से बात करें जेपीवाई की, जेपीवाई आईएनआर की बात करें तो इसके भी अगर मैं ट्रेंड की बात करूं तो इसका भी ट्रेंड नॉर्मली डाउन साइड ही है, ठीक है। सो यहाँ पर भी डाउन साइड पे ही मूवमेंट होनी है और कॉमन सी बात है हम लोगों को ध्यान रखना है अगर कोई ट्रेड फंस भी जाती है तो हमारी वो ट्रेड सेल साइड पर कह सकते हो प्रॉफिटेबल आके खड़ी हो जाएगी, नो प्रॉब्लम। उसके साथ में फिर बात आती है यूएसडी आईएनआर की। यूएसडी आईएनआर के ट्रेंड की बात करूं तो ट्रेंड इसका अप साइड है। यहाँ पर हम बार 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 क्या कर सकते हैं, up side means overall up side है, अभी कुछ टाइम के अंदर ही नीचे आ सकता है, एक हफ्ते से डेढ़ हफ्ते के अंदर अंदर, नो प्रॉब्लम। तो यहाँ पे कोशिश करना है कि ट्रेड अगर फंस भी जाए तो हमें बाय साइड पर ट्रेड में लाइक कह सकते हो अपनी अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करनी है। अब तीन पेयर और है, देखो ये तो हो गए वो पेयर जो काम करने के लिए बहुत ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं। थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, यहाँ पे क्या हो जाता है जैसे कि euro USD, GBP USD and JPY USD, in pair के अंदर आप काम करना चाहते हो तो इनके भी पेयर के ट्रेंड जो है बेसिकली एक का बेसिकली कह सकते हो ये अप साइड पे मूवमेंट कर रहे हैं यूएसडी जेपीवाई, बाकी ये भी डाउन ही है और नॉर्मली ये भी डाउन ही है, ठीक है। और आप ये चीज़ ना इंडिविजुअल चार्ट देखकर भी पता लगा सकते हो कि भाई मेरा ओवरऑल ट्रेंड क्या चल रहा है। सो, अभी की बात की जाए तो अगर इन पेयर्स की बात करें तो इन पेयर में अगर आप काम करना चाहते हो ना तो आपको जो ब्रोकर यूज करना चाहिए वो है Alice Blue. ये ब्रोकर आपको परमिशन अलाउ करता है इन तीनों के अंदर काम करने के लिए, ठीक। बट मेरा इंटरेस्ट अभी इनकी तरफ नहीं है। आप चाहो तो नीचे मैंने लिंक दी है, अकाउंट ओपन कर सकते हो, no problem. Within ten minute account open हो जाता है, आप इनमें भी काम कर सकते हो। जब ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हो जाता है तो काम करना ईजी हो जाता है। अभी मेरा मेन फोकस जो है सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी मेरी ये है। देन उसके बाद में बात की जाए तो ये सारे के सारे पेयर जो हैं for practice purpose, I was planning कि भाई इनकी स्ट्रैटेजीज जो है ना वो इतनी अच्छे तरीके से मैं प्रैक्टिस कर लूँ। एक्चुअल में बात यह है कि मैं यूएसडी पे ही काम कर रहा हूँ, तो इस वजह से मेरे यूएसडी आईएनआर के ही कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छे हैं। एंड काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं होते हैं जो एक ही चीज़ पे फोकस करते हैं। आप जानते हैं, मैं पहले से ये चीज़ शेयर करता आ रहा हूँ कि एक चीज़ पे फोकस करने से ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो अभी यूएसडी आईएनआर की बात करें तो इसकी जो भी स्ट्रैटेजीज हैं, नॉर्मल सी बात है, जो भी स्ट्रैटेजीज मैं यूज़ करता हूँ वो स्ट्रैटेजी मेरी अच्छे तरीके से वर्क कर रही है, देन डेफिनेटली मुझे उन पर तो फोकस करना ही करना है। और अगर मैं चाहूँ लाइक जैसे कि इनमें मैं देखने के साथ में काम कर रहा हूँ तो मुझे पता लग रहा है कि यार ये चीज़ें भी ईजिली मैनेजेबल है अगर हम प्रॉपर मनी मैनेजमेंट, कॉमन सी बात है, प्रॉपर ट्रेंड मैनेजमेंट करते हुए काम करते हैं, देन यहाँ पे हम लोगों को प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाती है। सो, अभी की बात करें तो यूएसडी आईएनआर सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए आप लोगों की अगर आप काम कर रहे हो शेयर मार्केट में, Forex मार्केट जिसको बोलते हैं, Currency Markets, वहाँ पर इंडियन मार्केट के अंदर। और अगर आप थोड़े से टाइम के साथ में लाइक कह सकते हो मुझे और भी ज़्यादा अपने आप को ग्रो करना है, देन आप यहाँ पर इन स्ट्रैटेजीज पर भी फोकस कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं अभी अपनी बात करूँ तो मैं यहाँ पर अभी क्या कर रहा हूँ, मैं अपने जो मेरे पास में कह सकते हो मैंने एक अपना रजिस्टर क्रिएट किया हुआ है, लाइक रजिस्टर है प्लस एक कह सकते हो एक्सेल सीट है, जहाँ पर मैं क्या करता हूँ जो भी मेरे ऑप्शंस के ट्रेड होते हैं, ऑप्शन के ट्रेड स्पेशली पता है किस चीज़ के अंदर, जैसे स्टॉक्स की बात करें, क्योंकि I know कि आने वाले टाइम में लाइक कॉमन सी बात है, स्टॉक्स के अंदर अगर हम ऑप्शंस में काम करते हैं तो वो भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमाने का तरीका बन सकता है। बिकॉज स्टॉक की बात करें, जैसे निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स हैं मेरे भाई, तो निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक सोचो जिसके अंदर बड़ी बड़ी कंपनीज लाइक म्यूचुअल फंड है, कॉमन सी बात है, लाइक बैंक्स हो गए, लाइक बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हो गए, लाइक एसआईपी करने वाले हो गए, वो लोग यहाँ के टॉप के जो बैंक्स होते हैं एचडीएफसी, रिलायंस, इन बैंक्स के अंदर काम करते हैं। कॉमन सी बात आती है। सो सोचने की बात है, मेरे लाइक दस बीस पचास एक करोड़ से थोड़ा ना कुछ होने वाला है। सोचने की बात यहाँ पे आ जाती है कि जिन लोगों के करोड़ों रुपए होते हैं तो ट्रेंड के साथ ही काम होता है। एक्चुअल में आपको एक बात बताऊँ, हमारे माइंड में ना एक पैनिक कंडीशन हो जाती है। मान लीजिए नॉर्मल में देख रहा हूँ भाई ये हमारा ट्रेंड है और यहाँ पे ट्रेंड डाउन जा चुका है, नीचे जा रहा है, बट हमारी क्या है माइंड में ना साइकोलॉजी डेवलप हो चुकी है कि जैसे ही हमने देखा कि डाउन ट्रेंड है तो हमने यहाँ पे क्या किया, ऊपर की कॉल को सेल किया और ऊपर की कॉल को मान लीजिए हमने बाय किया। सो हम पैनिक कंडीशन में रहेंगे, खुद ब खुद इंटरनली हमारा माइंड हम लोगों को ना सिग्नल प्रोवाइड करना चालू कर देता है कि बेटा ये ऊपर की तरफ भाग गया तो, ऊपर की तरफ भाग गया तो, समझ रहे हो। ये कंडीशंस को मैनेज करना जरूरी है। और ये कंडीशन पता है किस चीज से दूर हो सकती है, जब आप प्रैक्टिस करते हो। अब देखो मैं रियल मार्केट में लाइक स्टॉक में एंटर करके प्रैक्टिस नहीं कर रहा हूँ, ठीक, बट मैं इसको क्या कर रहा हूँ जानबूझकर कि सोचो मैंने यहाँ पर लाइक रिलायंस है, उसके अंदर मैंने एंटर किया, तो अगर बेसिकली मैंने कॉल को सेल किया तो क्या मुझको यहाँ पे प्रॉफिट्स आए, ठीक, मैंने यहाँ पे पुट को सेल किया तो मुझको क्या प्रॉफिट यहाँ पे आए। जैसा कि मुझे पता है कि मुझको ऑप्शन बाइंग तो करनी नहीं है, है ना, मुझे केवल ऑप्शन सेलिंग करनी है इन फ्यूचर के अंदर भी, तो मैं अपनी प्रैक्टिस को अभी से गेन कर रहा हूँ। मैं आपको फिर बोलना चाहूँगा, अगर आप अपनी प्रैक्टिस को गेन कर रहे हो ना, आपके पास पैसे नहीं है, मैं एग्री कर रहा हूँ, तो कोई स्टार्टिंग में भाइयों किसी के पास पैसे वैसे नहीं होते इतने ज़्यादा कि करोड़ों का माल लेकर कोई आ जाता है। कॉमन सी बात है, धीमे धीमे ग्रो होता है। अब आप अपनी बात करें तो आप में से मैक्सिमम लोग ना इस इंतजार में बैठे हुए हैं, पहले हमारे पास में आएगा क्या पैसा, तब हम क्या करेंगे, शेयर मार्केट में काम करेंगे। बट मैं आपको बोलना चाहूँगा, देखो ये बहुत ही गंदी और गलत स्ट्रैटेजी काउंट होती है। मैं आपको आपको पहले बता देता हूँ, शेयर मार्केट वो जगह है जहाँ पर कह सकते हो समुद्र है, यहाँ से आप अपना एक लोटा या एक बाल्टी पानी भी निकाल लोगे ना, यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। बट वो निकालने के लिए आपके पास में पूरी प्रॉपर नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि मैं किस फील्ड में काम करने के लिए एंटर कर चुका हूँ, कि ये किस बला को बोलते हैं शेयर मार्केट, समझ रहे हो। अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करना जान गए तो मैं आपको बोलना चाहूँगा, नॉर्मल नॉर्मल प्रोसेस की बात की जाए तो भाई काम करने वाले लोग ना यहाँ पे कह सकते हो छोटे छोटे लाइक इंडिकेटर्स पे यूज़ करके पैसे को गेन कर पा रहे हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लोग हज़ारों इंडिकेटर को यूज़ करने के बाद भी प्रॉफिटेबल नहीं हो पा रहे हैं। रीज़न बड़ा सिंपल सा है, सारा गेम आ जाता है प्रैक्टिस पे। एक ही चीज़ को बार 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 ट्राई करना और उन चीज़ों को बार बार एनालाइज करना कि मैंने कितने बार नंबर ऑफ ट्रेड ली थी और कितने नंबर ऑफ ट्रेड मेरे ग्रीन यहाँ पे जाने की प्रोबेबिलिटी बनी। अब जैसे मैंने जो यार ट्रेड ली है, कॉमन सी बात है भाई, यूएसडी आईएनआर में प्रॉफिट नहीं बना तो कोई दिक्कत नहीं, यूरो की जगह यूरो आईएनआर में बन जाएगा, यूरो आईएनआर में नहीं बना तो भाई जीबीपी में बन जाएगा। अब मैं ये चीजें कर रहा हूँ, मान लीजिए अब मैंने स्टार्टिंग की है कि मैं बाकी पेयर्स पे भी फोकस करूंगा, because मैं आपको फिर बोलता हूँ मैं जो स्ट्रैटेजीज यूज करता हूँ यूएसडी आईएनआर के अंदर, भाई ना तो वो कहीं पे यूट्यूब पे मिलेगी, ना वो इंस्टाग्राम पे मिलेगी, ना ही वो किसी बुक में मिलेगी। लॉजिक्स थोड़े से डिफरेंट हैं और लॉजिक्स के ही असली गेम होते हैं, सबको पता होगा शेयर मार्केट में, क्योंकि शेयर मार्केट में आप डिग्री लेकर बैठ गए ना कि मैं भाई मैं तो डिग्री ले रखी है, कुछ नहीं होता भाई, उससे कुछ कद्दू कुछ नहीं हो पाता। यहाँ पे सारा गेम एक्सपीरियंस का है और एक्सपीरियंस वो चीज़ होती है जो धीमे धीमे प्रैक्टिस करने से आती है। एक्सपीरियंस ना तो आप किसी लाइक कॉलेज में जाके डिग्री लेकर खरीद सकते, ना ही किसी की दुकान से जाके खरीद सकते हैं ना। वही चीज़ यहाँ पे इंप्लीमेंट होती है। तो आपको ये बात ध्यान रखना है कि हम लोग जब पैसे नहीं होते ना, हम लोगों को तब इतनी मेहनत करनी चाहिए, ठीक। और जब बेसिकली पैसे आ जाते हैं तब क्या होता है, मेहनत इतनी की होती है तो आपको एक्सपीरियंस होता है। तो आप अगर इतनी सी भी मेहनत करोगे ना तो वो भी एक बहुत बड़ा रिजल्ट निकाल के देती है। ये चीज़ मैंने खुद ब खुद नोटिस की हुई है। तो ये बात आप भी ध्यान रखो कि अगर आप काम कर रहे हो then definitely multiple source like कह सकते हो मल्टीपल चीज़ें करना ज़रूरी है। जैसे कि आज से मैंने यहाँ पे करना चालू भी कर रखा है कि कैसे काम करना है। सो, अभी की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल 5500 प्रॉफिट है, इट्स ओके, एक छोटा सा अमाउंट गेन हो गया, बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करने की है कि काफ़ी सारे लोग देख रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे 20 लॉट के अंदर काम किया था। 20 लॉट में यहाँ पे दिखा रहा है कि भाई 8840 पे आप एग्जिट कर गए, बट अगर आप रुके रहते तो 88 1250 तक ही आया और 5500 रुपीज़ का प्लस प्रॉफिट और यहाँ पे अभी दिखाई दिया। मतलब समझ रहे हो क्या है इसका मतलब? इसका मतलब ये है कि हमारा पोपट बन गया। अब देखो यहाँ पे फील आती है कि मैं पोपट बनना फील करूं या फिर ये बोलूं कि भाई देखो 5500 तो मैंने प्रॉफिट गेन कर लिए ना। देखो यहाँ आ जाता है दिक्कत, आप यहाँ पे नोटिस करो पचपन सौ रुपये का प्रॉफिट गेन किया, बहुत अच्छी बात है, तालियां। उसके बाद में नीचे की तरफ और गिराइए और पचपन सौ और मिल सकते थे, मतलब यहाँ पे मुझको इलेवन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट दिख सकता था। अब मेरे पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन will be like मैं रोना चालू कर दूं किस चीज़ को लेकर, अजी मालिक मेरा तो नीचे और गिर जाता तो मुझको और भी ज़्यादा प्रॉफिट होता। दूसरी चीज़ है कि मुझे जो प्रॉफिट गेन हो चुका है मैं उसके ऊपर अपने आप को लाइक कह सकते हो अप्रिशिएट करूँ कि भाई तुमने ये ट्रेड डाली एंड ये ईजिली पॉजिटिव हुआ। ट्वेंटी लॉट के अंदर मैं आपको बताना चाहूँगा, देखो बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो सोचेंगे ट्वेंटी लॉट बहुत ज़्यादा पैसे लग गए, बहुत ज़्यादा ये हो गया वो हो गया। रुको मैं दिखाता हूँ, ट्वेंटी लॉट कुछ इतने कद्दू पैसे नहीं लगते। मान लो मैंने यहाँ पे गया एंड एक लॉट पच्चीस सौ का आता है, सो टोटल मेरी इन्वेस्टमेंट जो थी ना यहाँ पे ट्वेंटी लॉट की बात करें, सो टोटल मेरी इन्वेस्टमेंट अप्रॉक्स कह सकते हो लाइक पचास हज़ार रुपये की थी, ठीक है। और पचास हज़ार रुपये के ऊपर पचपन सौ रुपये का profit with in a day यहाँ पे अचीव हुआ। रीज़न है उसके पीछे लाइक कॉमन सी बात है, देखो इसके पीछे आप मैथमेटिकल कैलकुलेशन ऐसे काउंट मत कर लेना कि भाई ये तो दस परसेंट पर डे निकल जाता है, ऐसा कुछ नहीं होता। वो डेली का कोई सीन नहीं होता। लोग यहाँ पे पूछते हैं क्या हम डेली प्रॉफिट गेन कर सकते हैं, मेरे भाई डेली का तो यहाँ कोई धंधा ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पर वो इंसान आना जो जानता है इस बात को। देखो जितना ज़्यादा पैसे जल्दी आपको चाहिए होंगे, देखा होगा आपने कि गरीब आदमी लाइक भिखारी जो होता है बेचारा डेली पैसे मांगता है, तुरंत हाथ में पैसे मिल जाते हैं, ठीक। दिहाड़ी करने वाला डेली शाम को उसको पैसे चाहिए, तुरंत पैसे मिल जाते हैं। नौकरी करने वाले को वन मंथ में मिल जाते हैं, ठीक। दुकान खोलने वाले को एक साल दो साल में रिकवरी होते हुए प्रॉफिट मिल जाते हैं। बिजनेस करने वाले को तीन साल चार साल लग ही जाते हैं। वही चीज़ यहाँ पर आती है। और ये एक प्योर, एक कह सकते हो प्योर बिजनेस है, प्रोफेशनल बिजनेस है। अगर आप बिजनेस करना चाह रहे हो देन डेफिनेटली इधर आना, वरना मत आना। और कोई सोच रहा हो कि भाई ये तो लाइक कह सकते हो ऐसा कैसे, ऐसा कैसे, क्या यहाँ पे ऐसे ही होता है। यहाँ पर क्या है अप्रोक्स कह सकते हो आपको लाइक फोर्टी टू टाइम्स का लीवरेज, 42 टाइम्स का लीवरेज आप लोगों को यहाँ पे मिलता है। इस कारण केवल पचास हजार रुपए के मार्जिन के अंदर आप इसको डिलीवरी में काम कर पा रहे हो और डिलीवरी में काम करते हुए ये आरओआई निकल कर आता है। अब आप कहोगे दस परसेंट आरओआई, मेरे भाई दस परसेंट देख रहे हो आप, आई एग्री, बट ये भी बात ध्यान रखो कि दस परसेंट जा भी सकता है ना, तो ये चीज़ भी आती है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि मुझे मनी मैनेजमेंट फॉलो करना आना चाहिए। नहीं आता तो देखो मार्केट थप्पड़ मारेगी दो, और सारा का सारा जो यहाँ पे सिस्टम है ना सारा बिगाड़ भी देगी। तो इस वजह से ध्यान रखना होता है कि काम करने का तरीका सेफ एंड सिक्योर रहे। अब देखो रोने की बजाय मैं भी रो सकता हूँ, यहाँ पे मेरे पचपन सौ रुपये चले गए जी, रो भी सकते हैं, बट अभी डिपेंड करेगा आपकी इंडिविजुअल पर्सनैलिटी के ऊपर। अब जैसे मैंने यहाँ पे देखो मैंने क्या किया, एवरेजिंग करके मैंने बांध दिया इसको। मैंने कहा भाई अभी जीबीपी और भी ज़्यादा नीचे गिरने की प्रोबेबिलिटी रखती है, नो प्रॉब्लम, जब ये दो चार दिन में ऊपर आएगा तो बाय साइड पे प्रॉफिट गेन करेंगे और सेल साइड को फिर से खुला छोड़ देंगे ट्रेंड के साथ में, नो प्रॉब्लम। थर्टी लॉट्स को मैनेज किया जा सकता है। सो अब मैंने क्या किया था, थर्टी बांधे थे यहाँ पे, देखो यहाँ पे दिखाता हूँ, ये थे पूरे के पूरे ऑर्डर, थर्टी ऑर्डर्स बांधे मैंने, थर्टी लॉट्स। तो बांधने के बाद में क्या हुआ, यहाँ पे उनतीस सौ के आसपास का बांधने के बाद में जो प्रॉफिट आया, बहुत अच्छी बात है, कॉमन सी बात है। वरना क्या होता, यहाँ पे उनतीस सौ रुपये हमें प्रॉफिट ना होते तो कॉमन सी चीज़ है, यहाँ पे और बड़ा नुकसान दिख रहा होता, फिर हमको डायरेक्टली तिरसठ सौ रुपये का लॉस दिख रहा होता वहाँ पे। तो वो चीज़ें भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है कि आप सही टाइम पर सही डिसीजन ले पाएँ। और डिसीजन लेने की क्षमता कब आती है, जब आपके पास में प्रैक्टिस होती है, आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस होता है। आई विश यार ये बातें क्लियर हो गई होगी। फिर भी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है ना कि भाई कैसे क्या क्या कैसे हुआ क्या हुआ। रही बात देखो यहाँ की, तो कॉमन सी बात है, काउंटर ट्रेड स्ट्रैटेजी मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ और कॉमन सी चीज़ है उसी के अंदर बार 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 काम करता हूँ। और लेवल्स की बात की जाए तो लेवल्स मॉर्निंग में आठ बज के पैंतालीस मिनट के ऊपर शेयर कर दिए जाते हैं सभी लोगों को, ठीक है। सो आप भी अगर वहाँ पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो कॉमन सी बात आप कर सकते हैं। नंबर जो है उसको ज्वाइन करने के लिए nine eight three seven four eight two eight nine zero, second number ये है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी भी नंबर पे आप मैसेज करके लाइक कंटिन्यू कर सकते हो। लेवल्स की बात करें तो कॉमन सी बात है, यहाँ तक ही नहीं आया, अगर आता तो क्या करना था आपको मैंने बताया। यहाँ आने पर मैं क्या करता, बाय पोजीशन एक्टिवेट करता। यहाँ आता तो मैं क्या करता, यहाँ पे मैं काउंटर ट्रेड एक्टिवेट कर लेता, काउंटर ट्रेड एक्टिवेट कर लेता, जिसके अंदर क्या है, यहाँ पर ही मैं एक नया बाय और नया सेल एक्टिवेट कर देता। और मेरा मानना है कि दो तीन दिन में नीचे यहाँ तक आना चाहिए। यहाँ पे आता तो मैं क्या करता, सेल वाली साइड को क्लोज करता, बाय वाली साइड को एवरेज करके फिर से बैठ जाता, या तो ये करता। मार्केट और नीचे गिरती तो नेक्स्ट जगह पर जाके एवरेज करता, और गिरती अगेन एवरेज करता। तो यहाँ पर हम लोग जो यूज़ करेंगे वो एवरेजिंग स्ट्रेटजी में कई बार बता चुका हूँ। तो मेन चीज़ है कि नुकसान होने की प्रोबेबिलिटी कम से कम हो जाती है, कोई ऐसी टेंशन की बात नहीं रह जाती, ठीक है। बाकी रही बात इस वीडियो की, पर्टिकुलर वीडियो का आंसर क्या होना चाहिए, लाइक इसका answer two plus one is equal to कितने होते हैं, इस वाले नंबर पे मुझे व्हाट्सअप करके बताइए। और अगर आप भी चाहते हो ना सेवन पेयर्स में ट्रेड करना, शेयर मार्केट में सातों के सातों Currency Pairs में काम करना, देन नीचे मैंने लिंक दी है Alice Blue या किसी में भी आप अकाउंट कर सकते हो। एक्चुअल में Alice Blue seven pair allow करता है, तो नीचे जाओ, अकाउंट ओपन करो एंड ईजिली मुझे इस नंबर पे मैसेज करो कि अकाउंट ओपन हो गया है। तो आपको एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ना इस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट ऐड कर दिया जाता है, यहाँ पर जहाँ पे आपको ट्रेड लेवल शेयर किए जाते हैं फॉर पेपर ट्रेडिंग। पहले पेपर ट्रेड करो, जब आपको लगे हाँ भाई कॉन्फिडेंस बिल्ड हो चुका है, देन आप रियल मार्केट में ट्रेड कर सकते हो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करने के बाद में, ठीक है। सो इसी के साथ में आज की वीडियो बंद करते हैं। ये क्वेश्चन है, यहाँ पर आंसर देना है, मैसेज कीजिए, नीचे लिंक दी है demat अकाउंट्स की, जाओ और अकाउंट ओपन करो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। आई विश यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होगी।